सुप्रभात बहनों, क्लास सप्तम। कल मैंने आपको भाषा में चिड़िया की बच्ची ना, ना पाठ से प्रश्नोत्तर कराए थे। आशा है आपने उन प्रश्नोत्तरों को अपनी उत्तर पुस्तिका में किया होगा। आज आपको उसी पाठ में कहानी से आगे के प्रश्नोत्तर कराते हैं। आप अपनी बुक खोलिए, उसमें कहानी से आगे जो प्रश्नोत्तर हैं उनको ध्यान से सुनकर उनका उत्तर मैं बताऊंगी, आपको अपनी उत्तर पुस्तिका में करनी है, करने हैं ये वाले प्रश्न भी। जिसका पहला प्रश्न है, इस कहानी में आपने देखा कि वह चिड़िया अपने घर से दूर आकर भी फिर अपने घोंसले तक वापस पहुंच जाती हैं। मधुमक्खियों, चींटियों मधुमक्खियों, चींटियों, ग्रह नक्षत्रों नक्षत्रों मधुमक्खियों, चींटियों, ग्रह नक्षत्रों तथा प्रकृति की अन्य विभिन्न चीज़ों में हमें तथा प्रकृति की अन्य विभिन्न चीज़ों में हमें एक अनुशासनबद्धता देखने को मिलती है। इस तरह के स्वाभाविक अनुशासन का रूप आपको कहाँ कहाँ देखने को मिलता है, उदाहरण देकर बताइए। ठीक हो गया। प्रश्न उतारने के बाद उत्तर मैं थोड़ा आपको समझाती हूँ, उसको आप ध्यान से सुनकर अपनी उत्तर पुस्तिका में करेंगे। इसका उत्तर है, ऋतु नियमानुसार आती जाती रहती हैं। जैसे ऋतु हैं, बसंत ऋतु, ग्रीष्म ऋतु, वर्षा ऋतु, शरद ऋतु, ये क्या है, सारी ऋतुएं हैं। तो इसका उत्तर है, ऋतु अपने नियम के अनुसार आती जाती रहती हैं, उनका क्रम बना हुआ है, उनमें उलटफेर से धरती पर जीवन के अस्त व्यस्त हो जाने की आशंका रहती है। उनमें उलटफेर से, उलटफेर माने बदलाव से, धरती पर जनजीवन के अस्त व्यस्त हो जाने की आशंका रहती है। इसलिए ऋतुएं क्या होती हैं, अपने नियम के अनुसार आती रहती हैं। इसी प्रकार पशु पक्षी दिन भर कहीं भी घूमते रहें, लेकिन शाम होते ही अपने आश्रय में लौट आते हैं। अपना आश्रय माने अपने घोंसले में लौट आते हैं। ठीक हो गया, अपने जहाँ पर उनका रहने का स्थान है, पशुओं का घोंसला, पक्षियों का गौशाला जो भी है, उसमें लौट कर आ जाते हैं। रात दिन का क्रम प्रकृति में बना हुआ है, इसमें जरा भी बदलाव नहीं होता। जैसे सूरज हर दिन अपने नियत समय पर निकलता है और डूबता रहता है। पूर्ण विराम। ये सभी अनुशासनबद्धताएं धरती पर जीवन को सुचारू रूप से चलाने के लिए आवश्यक है। ठीक हो गया, ये इसका उत्तर है। इसको सुनकर आपको अपनी उत्तर पुस्तिका में करना है। अब इसी में अगला प्रश्न है, प्रश्न नंबर दो। सोचकर लिखिए कि यदि सारी सुविधाएं देकर एक कमरे में आपको सारे दिन बंद रहने को कहा जाए तो क्या आप स्वीकार करेंगे? आपको अधिक प्रिय क्या हो, आपको अधिक प्रिय क्या होगा, स्वाधीनता या प्रलोभनों वाली पराधीनता? स्वाधीनता स्वतंत्र, प्रलोभनों वाली पराधीनता माने किसी का लालच देकर उसके अधीन रहना। ठीक हो गया। ऐसा क्यों कहा जाता है कि पराधीन व्यक्ति को सपने में भी सुख नहीं मिलता? नीचे दिए गए कारणों को पढ़ें और विचार करें। पहला कारण है क, क्योंकि किसी को पराधीन बनाने की इच्छा रखने वाला व्यक्ति स्वयं दुखी होता है, वह किसी को सुखी नहीं कर सकता। ख है क्योंकि पराधीन व्यक्ति सुख के सपने देखना नहीं चाहता। ग है क्योंकि पराधीन व्यक्ति को सुख के सामने देखने का भी अवसर नहीं मिलता। तो इन सब का उत्तर है स्वच्छंदता ही सबको प्रिय होती है। स्वच्छंदता माने आजाद, आज़ादी। सारी सुख सुविधाओं के बावजूद प्रलोभनों वाली पराधीनता कोई स्वीकार नहीं कर सकता। ठीक हो गया, इसमें ज़्यादा लिखने की आवश्यकता नहीं, इतना सा लिखना। तो अब अनुमान और कल्पना में है नीचे। अनुमान और कल्पना का पहला प्रश्न है, एक ही प्रश्न है उसमें, उसको ध्यान से सुनकर वो आपको करना है। तो इसका है, आपने गौर किया होगा कि मनुष्य, पशु पक्षी, इन तीनों में ही माएँ अपने बच्चों का पूरा पूरा ध्यान रखती हैं। प्रकृति की इस अद्भुत देन का अवलोकन कर अपने शब्दों में लिखिए। तो प्रश्न को उतार के लिखूँगी, मैं इसको समझा देती हूँ। उत्तर है, जैसे आपकी माताएँ, जैसे मनुष्य में माताएँ नौ माह तक शिशु को अपने गर्भ में धारण करती हैं। किसमें? मनुष्य में। जैसे हमारी मम्मियाँ हैं ना, तो इसका उत्तर लिखना है, मनुष्य में माताएँ नौ माह तक शिशु को अपने गर्भ में धारण करती हैं, फिर अत्यंत पीड़ा सहकर बच्चों को जन्म देती हैं। पूर्ण विराम। उसके बाद बड़े धैर्य से माताएँ बच्चों का लालन पालन करती हैं, उनके पोषण और सुरक्षा का ख्या, खास ख्याल रखती हैं। ठीक हो गया ना। माँ बच्चों से स्नेह इतना गहरा होता है, माँ का बच्चों से स्नेह इतना गहरा होता है कि वह आजीवन अपने बच्चों की ही फिक्र में लगी रहती है। ठीक हो गया। कौन? मनुष्य की माताएँ। पूर्ण विराम। अब अगले लाइन में लिखना, मनुष्य की तरह पशु में भी माता अपने शिशु को जन्म देती हैं, लेकिन वह अपने बच्चों के लिए तभी तक फिक्रमंद रहती है जब तक बच्चे स्वयं अपने दाना पानी की चिंता न कर लेंगे।
पूर्ण विराम। पक्षी अंडे देते हैं, मादा पक्षी अंडों को सेकती हैं। ठीक हो गया, सेकती हैं मतलब उन उसमें से बच्चे निकलते हैं। माँ चिड़िया उनके लिए दाना चुनकर लाती है। थोड़ा बड़ा होने पर वह उन्हें उड़ाना सिखाती है। जब बच्चे स्वयं उड़कर दाना पानी ढूँढने लायक हो जाते हैं तो माँ उनकी फिक्र करना छोड़ देती है। ठीक हो गया, पूर्ण विराम। माँ का अपने बच्चों से ममता और ममता का यह संबंध इतना गहरा है कि प्रत्येक प्राणी में उसके दर्शन होते हैं। अर्थात सभी प्राणी जितने भी हैं सबकी माताएँ सबसे प्रेम करती हैं, चाहे मनुष्य हो या पशु। अपने बच्चों के लिए माताएँ किसी से भी लड़ सकती हैं। माँ के लिए बच्चे से बढ़कर कुछ भी नहीं है। ठीक हो गया, आज इतना ही है। इन दो प्रश्न, इन प्रश्नों को सुनकर आपको ध्यान से अपनी उत्तर पुस्तिका में करना है।